नमस्कार, मैं विक्रम सिंह, निदेशक मौसम केंद्र देहरादून से। उत्तराखंड के लिए मौसम की बात करें, आज एक तारीख मई की है। तो जैसा बोला था कि तीस तारीख से जो एक्टिविटी है प्रदेश में, उत्तराखंड में रेन थंडरस्टॉर्म की वो बढ़ेंगी। तो पिछले 24 आवर्स में काफ़ी अच्छी रेन मिली है। हल्की से मध्यम में ज़्यादातर जगहों में हमको रेन मिली है, बल्कि भारी वर्षा भी जो है नैनीताल और उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में एका दुक्का जगहों में मिली है। अब आज बात करें एक मई को, तो आज भी आप देखेंगे कि ज़्यादातर जगहों में हल्की से मध्यम बारिश मिलने वाली है। और इसके साथ साथ जो भारी बारिश की अगर बात करें तो कुमाऊं क्षेत्र में आज जो है इक्का दुक्का जगहों में, पूरा कुमाऊं क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसमें कहीं कहीं पर जो है भारी वर्षा आज भी मिलने वाली है। जहाँ तक गढ़वाल रीजन के डिस्ट्रिक्ट है तो हल्की से मध्यम तक की इनमें भी मिलती रहेंगी, हालांकि भारी वर्षा के लिए संभावना नहीं है। इसके साथ ही जो हमारे उच्च हिमालयी क्षेत्र है या चारधाम लोकेशंस हैं, तो उनमें अब बर्फबारी भी आप देखेंगे कि जो केदारनाथ जी वगैरह वहाँ तो थोड़ी चली रही हैं, लेकिन और भी जो लोकेशंस है, गंगोत्री यमुनोत्री है या फिर हेमकुंड साहिब है या इसी तरह जो है बद्रीनाथ जी है, तो आप देखेंगे कि आज रात से या कल से जो है वहाँ पे भी जो बर्फबारी वहाँ पे भी मिलेगी और ये करीब करीब चार तारीख तक ये चीज़ें चलने वाली हैं। तो हल्की से मध्यम बारिश जैसे मैं बोला ज़्यादातर जगहों में आज भी है, कल भी है और तीन तारीख में भी अनेक जगहों तक में तो रहने वाली है, चार में भी अनेक जगहों तक रहने वाली है। तो लगातार ही बारिश है तीन से चार दिन, तो इसमें कहीं ना कहीं जो यात्री हैं वो थोड़ा जो है अवॉइड करें इस दौरान जाने के लिए, क्योंकि रास्ते भी थोड़े कहीं ना कहीं बंद होने शुरू हो रहे हैं, कहीं कहीं बोल्डर गिर रहे हैं, छोटे मोटे रास्ते बंद होने की संभावना है। और इसके साथ ही जो चारधाम लोकेशन है तो वहाँ पे बर्फबारी भी हो रही है, तो उसकी वजह से वहाँ जाना है, वहाँ ठहरना काफ़ी दिक्कत भरा थोड़ा हो सकता है। इसलिए यात्रियों से उम्मीद की जाती है कि वो थोड़ा जो है दो तीन दिन थोड़ा अपनी यात्रा को पोस्टपोन करते हुए फिर आगे बढ़े, या फिर या ये हो सकता है कि ठीक है जहाँ पर आप सेफ जगह पे हैं वहाँ रुके एक दो दिन फिर आगे बढ़ें जो है। तो तीन तारीख तक मैं कहूँगा, चार तारीख तक भी बल्कि जो है तो जो हल्की से मध्यम बारिश है वो तो है ही है, और जो उच्च हिमालयी क्षेत्र है, चारधाम लोकेशन है, तो उसमें आज शाम रात आप देखेंगे जो बर्फबारी है वो बढ़ेगी। अब जब तक तापमान कम होंगे तो बर्फबारी की जो एक्टिविटी है वो ज़्यादा रहेगी। तो मॉडरेट स्नोफॉल एक्टिविटी जो हमारे तीन हज़ार या साढ़े तीन हज़ार मीटर या उसके आसपास के क्षेत्र है वहाँ पर वो मिलने वाली है। उसकी वजह से उन एरियाज में जो तापमान है वो काफ़ी कम रहेंगे, सब जीरो टेम्परेचर्स रहेंगे, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर जाना रुकना काफ़ी दिक्कत भरा हो सकता है। तो लोगों को चाहिए कि थोड़ा जो है एहतियात बरतें और कोशिश करें कि अभी एक दो दिन रुकें, उसके बाद ही वहाँ पर जो है दो तीन दिन।